हेलो एवरिवन मैं हूँ उजमाली शेक और वेलकों बैक टो माई चैनल गुल्डन स्पून्ग आज हम आपके लाएं हैं चना मसाला चाट की रेसिपी इसे बनाना बहुत ही सिंपल है और यह बहुत जल्दीव बन जाती है तो चलिए देखते हैं इसे बनाने का तरीका इसे बनाने के लिए यहां मैंने एक कटूरी काले चनी को चार से पाच भंते के लिए पाने बिखो कर रखा था अब हम इसे कूकर में पॉल कर लेंगे इसमें जितने चनी है उसे थोड़ा जादा पानी एड़ करेंगे जिसमें चने डूब जाए यहां मैंने लगबग देड़ से दो कटोरी पानी एड़ किया है इसे तीन से चार विसल आनी तक कुक कर लेंगे हाई फ्लीम पर अगर आपको मेरे रेसिपी अच्छी लगती है और शेयर विर फैमिली एंड फ्रेंड थैंक यू तीन से चार विसल में यह अच्छे तरह गल गए है यह देखिए और इसमें थोड़ा पानी रहे गया है तो इसे ऐसे ही रहने देगे अब एक पैन में एक चमच कुकिंग ओल लेंगे और फिर इसमें आदा चमच जीरा अट कर इसमें चार से पाच करी लीव फिर एक स्मॉल चॉप की हुई अनियन दाल कर इसे ट्रांस्परेंट होने तक मीडियम फ्लेम पर कुक कर लेंगे दो मिनिट के लिए फिर एक मीडियम साइज का टमाटर स्मॉल कटकिया हुआ एड करेंगे इसे मिक्स कर लेंगे टमाटर के सॉप्ट होने के बाद एक चमच अधक लसन का पेस्ट दाल कर दो मिनिट के लिए लो फिलीम पर भून लेंगे फिर इसमें नमक टेस्ट के अकॉडिक एक से देर चमच लाल मेच पाउडर आदा चमच हल्दी पाउडर आदा चमच धन्या पाउडर एड करके मिक्स कर लेंगे अब इसमें बॉयल के हुए चने एड कर लेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे इसके बाद इसमें एक चुखाई का पानी डाल कर इसे ढग देंगे और 4-5 मिनट के लिए कूप कर लेंगे चार-5 मिनट बाद इसका सारा पानी almost dry हो चुका है अब इसमें एक चमिश आमचुर पाउडर एड़ कर लेंगे आमचुर पाउडर की जगह आप यहां lemon juice भी यूज़ कर सकते हैं फिर इसमें थोड़ी प्यास, टमेटर और चॉप्ट हरी मिर्ठी डाल कर mix कर लेंगे इसे 30 से 40 सेकिंड तक cook कर लेंगे और फिर चॉप्ट हरा धनिया डाल कर ग्यास की flame को बन कर देंगे इसे सर्फ कर लेज़ें हमारा चना मसाला चाट बन कर रेड़ी है फ्रेंट्स, जैसा कि आपने देखा, यह बहुत ही जल्दी बन चाता है चना है, तो healthy तो है ही, साथ में tasty भी है तो इस चना मसाला चाट की recipe को try कीजिए और हमें कमेंट तरके जरुर बताईए आपको यह recipe कैसी लेजी और जल्दी मिलते हैं एक नई और interesting recipe के साथ So take care and stay safe Thank you for watching